Welcome to Lily artist fabric works.
Welcome to Lily artist fabric works. आज की वीडियो मैंने आपकी रिक्वेस्ट पे बनाई है, जैसे कि इससे पहले मैंने आपके साथ शेयर किया था Plumeria flower, जिसे हम चंपा फ्लावर भी बोलते हैं, और आप अपने अपने रीजन में इसको अलग फ्लावर के नाम से जानते हैं। तो वो मैंने थोड़ी सी डिफ़िकल्ट डिज़ाइन शेयर की थी और आपकी रिक्वेस्ट पे मैं उसका एक सिंपल फॉर्म फॉर beginners आज लेके आई हूँ, आपके साथ शेयर करूँगी और आपको बताऊँगी कि कैसे आप इसको ईज़िली पेंट कर सकते हैं। तो इसीलिए मैंने बनाई एक छोटी सी डिज़ाइन और इस इस डिज़ाइन का जो स्केच वीडियो है, ड्राइंग वीडियो है, वो मैं ज्वाइन बटन पे डाल दूँगी, तो वहाँ से आप देख सकते हैं। जितनी भी ड्राइंग की वीडियो है उसको देखने के लिए आपको चैनल ज्वाइन करना पड़ेगा और ज्वाइन। अब देखिए, मैं जब तक आपको वीडियो का डिस्क्लेमर दे रही थी, बता रही थी कि ये वीडियो किस बारे में है, तब तक वो वाला स्टेप आगे चला गया। वहाँ पे मैंने थोड़ा सा पॉज भी किया था। इससे पहले जो मैंने लीफ पेंट के स्टार्टिंग में आप देख रहे हैं कि वो किस तरीके से स्प्रेड हो गई, इसीलिए मैंने उसको अभी ठीक नहीं किया और आगे पेंट कर रही हूँ ताकि मैं आपको रीज़न एक्सप्लेन कर सकूँ। यहाँ पे fabric हमारा कॉटन है, ठीक है, और कलर fabric paint यूज़ करें, और अगर आप Acrylic पेंट यूज़ कर रहे हैं तो उसमें आपको मीडियम ऐड करना पड़ेगा। यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ राउंड ब्रश। ये तो हो गई बेसिक बातें, ठीक है। अब देखिए, ये जो मेरा कलर स्प्रेड क्यों हुआ, जबकि मैंने कोई सिल्क क्लॉथ तो यूज़ नहीं किया है, तो ये था कि मेरे ब्रश में हो सकता है कि वाटर का जो अमाउंट था वो ज़्यादा था और मैंने ध्यान नहीं दिया और मैंने उस पर कलर लिया ब्रश पे और पेंट करना शुरू कर दिया, जिसकी वजह से एक्सेस वाटर की वजह से देखिए आप ध्यान से देखेंगे तो वो थोड़ा स्प्रेड हो गया और वो फ्लावर पे भी हल्का हल्का सा आ गया है। तो आपको ये मिस्टेक नहीं करनी है। अगर आप जब भी अपना ब्रश वॉश करते हैं तो साथ में एक रखेंगे, आप कोई भी कॉटन का क्लॉथ रखिए जो जिसमें आप ब्रश को साफ़ कर सकें, या टिश्यू पेपर, जो भी आप जिसमें कंफर्टेबल हो, या फिर जो छोटी छोटी सी हैंकी वगैरह मिलती है आप उसको भी रख सकते हैं और बहुत अच्छे से उसमें भी साफ़ हो जाता है आपका ब्रश। और उसमें आप ब्रश को अच्छे से साफ़ कर लेंगे, एक्सेस वाटर नहीं रहेगा, और उसके बाद पेंट करना शुरू करेंगे। देखिए और सारी लीव्स जो हैं मेरी कितनी आसानी से बन रही हैं और बिल्कुल परफेक्ट है। कोई भी कलर जो है हमारा बाउंड्री के है, जो आउटलाइन है डिज़ाइन की, उसके बाहर नहीं स्प्रेड हो रहा है। क्यों? क्योंकि उसके बाद मैंने अपने ब्रश को क्लीन किया, फिर उसके बाद मैंने कलर लिया और पेंट कर रहे हैं, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट था, तो इसलिए मैंने सोचा आप, आपको एक्सप्लेन कर दूं। देखिए अब मैं ये लीफ पेंट कर रही हूँ। सबसे पहले मैंने सैप ग्रीन कलर लगाया, या आप यहाँ पे लीफ ग्रीन भी यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए कितनी स्मूथली सारी चीज़ें अप्लाई हो रही हैं, मिक्स एंड ब्लेंड हो रहा है। तो वही है कि अमाउंट आपका सही अमाउंट होना चाहिए, कंसिस्ट कंसिस्टेंसी जो है आपकी कलर की वो भी सही होना चाहिए। और मैंने स्पेशली आपको दिखाया है कि अगर आपके ब्रश में ज़्यादा वाटर रहेगा तो कॉटन क्लॉथ होने के बावजूद आपका इस तरीके से स्प्रेड हो सकता है। चलिए अब मैं इसको थोड़ा सा अभी करेक्ट कर दूँगी। तो देखिए हम अब इसमें क्योंकि ये चंपा फ्लावर है और मैंने इससे पहले जो आपको वीडियो बना के दिखाई थी, मैं रिकमेंड करूँगी कि अगर आपने नहीं देखा तो ज़रूर देखिएगा। बहुत ही प्यारी सी डिज़ाइन बनाई है मैंने, बट वो थोड़ा सा एडवांस लेवल का है, तो मैंने उसको बनाया और बताया आपको। और ये मैं beginners के लिए बता रही हूँ जो कि आपकी रिक्वेस्ट आई थी, ठीक है। तो इसमें क्या है कि कलर कॉम्बिनेशन को ध्यान में रखेंगे, सारी डिटेल जो है ना, आपको डिटेल चाहिए तो आप वो वीडियो देखिएगा, सारी डिटेल आपको मिल जाएगी। उसमें मैंने ऑलरेडी आपको बता के रखा हुआ है कि कौन सा कलर क्या यूज़ करें, कैसा कर रहे हैं। और यहाँ पे मैं उसका एक सिंपल फॉर्म आपके साथ शेयर कर रही हूँ। लीव को पेंट करने के लिए मैंने बहुत ही बेसिक कलर यूज़ किया, जैसे आपने भी देखा होगा ग्रीन एंड वाइट का कलर कलर कॉम्बिनेशन था। और उसके बाद से मैं डिटेल ऐड कर रही हूँ। यहाँ पे देखिए ऊपर की साइड पे मुझे थोड़ा सा लाइट चाहिए था, हाईलाइट सीनस चाहिए थी, तो मैंने वाइट कलर का यूज़ कर लिया, लाइट ग्रीन का यूज़ कर रहे हैं। और उसके बाद मैंने इसकी जो स्टेम बनाई है वो आप देख रहे होंगे कि वो मैंने ब्राउनिश बनाई है, ठीक है। अब लेकिन जो मेन ट्विस्ट आएगा जब मैं फ्लावर को पेंट करूँगी, वहाँ पे आपको थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा कलर कॉम्बिनेशन पे एंड ऑल, क्योंकि ये फ्लावर में मैंने थोड़ा डिफरेंट कलर कॉम्बिनेशन रखा है, क्योंकि सेम कलर कॉम्बिनेशन रखने का कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि उस वीडियो में तो आपको ऑलरेडी मैंने तीन कलर कॉम्बिनेशन शो कर दिया था। तो इस वीडियो में मैंने सोचा कि आपके साथ न्यू कलर कॉम्बिनेशन शेयर किया जाए, ताकि आपको एक इजी डिज़ाइन भी मिल जाए और अलग कलर भी मिल जाए। अगर आपको ये ज़्यादा अच्छा लग रहा है तो आप ये बनाएं, या वो अच्छा लग रहा है तो वो बनाएं। मुझे तो वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा था। अब देखते हैं ये कैसा टर्न आउट होता है। आई होप कि ये भी बहुत अच्छा लगेगा। तो चलिए सबसे पहले अपनी लीव्स को कंप्लीट कर लेते हैं, उसके बाद फ्लावर को पेंट करना शुरू करेंगे। अब देखिए ये कलर जो मैं आपको शो कर रही हूँ वो मैंने मिक्स करके कलर को बनाया। यहाँ पे मैं क्रिम्सन रेड यूज़ कर रही हूँ और वो जो मैंने कलर कॉम्बिनेशन बनाया है ग्रेश ब्लू आप कह सकते हैं, लाइट थोड़ा ऐसा इफेक्ट आ रहा है उसका। तो मैंने ब्लैक, ब्लू एंड वाइट को मिक्स करके सेपरेट बॉटल में बनाया, ठीक है। ये आपको ऐसे नहीं मिलता है कलर के साथ, बट मुझे आपको एक यूनिक कलर कॉम्बिनेशन बनाना था तो मैंने इसको इस तरीके से पेंट किया है। अगर आप जानना चाहते हैं कि ये जो चंपा फ्लावर है, Plumeria flower है, या जो भी आप बोलते हैं इसको अपने लैंग्वेज में, इसको ड्रॉ कैसे करेंगे, एग्जैक्टली इसका शेप कैसे आएगा, तो इसके लिए आप चैनल को ज़रूर ज्वाइन करें, क्योंकि मैंने इसका ड्राइंग वीडियो भी बनाया है और वो मैं ज्वाइन पे ही अपलोड करती हूँ और उसमें मैंने आपको बताया कि किस तरीके से आप परफेक्टली इसको ड्रॉ कर सकते हैं। और ड्राइंग की वीडियो आज शाम तक आ जाएगी चैनल पे, ज्वाइन बटन पे, तो आपको बस ज्वाइन करना है और वहाँ से आप सारी ड्राइंग वीडियो देख सकते हैं। तो चलिए Step-by-Step देखते हैं कि इसको हम कैसे पेंट करेंगे। आई होप कि यहाँ तक कि आपकी वीडियो बहुत ही अच्छे से समझ आ रही होगी और अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक कर दें, कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करना ना भूलें, क्योंकि ये बहुत ही अच्छा तरीका है मुझे सपोर्ट करने के लिए। आई होप कि आपको पसंद आ रही होगी। तो चलिए Step-by-Step और सारी चीज़ें पेंट करते हैं और देखते हैं कि कैसे पेंट कर सकते हैं।
तो ये कलर कॉम्बिनेशन मैंने यूज़ किया और सारे पेटल को पेंट कर लिया और साइड साइड में मैंने जहाँ ड्रॉ किया था वो चीज़ छोड़ी हुई थी, वहाँ पे हम वाइट कलर लेंगे। ब्रश को वॉश नहीं करना है और डायरेक्टली अप्लाई करना है इस तरीके से ताकि वाइट के साथ थोड़ा सा शेड भी आ जाए और इस तरीके से आपका फ्लावर पेंट होके बिल्कुल तैयार है एक न्यू कलर कॉम्बिनेशन के साथ। I hope कि ये आपको बहुत पसंद आया होगा। अब इसी तरीके से हम आगे बढ़ेंगे और सेकंड फ्लावर को पेंट करेंगे। तो कलर कॉम्बिनेशन थोड़ा सा मिलता जुलता ही रखेंगे, बट इसमें थोड़ा सा कुछ ट्विस्ट भी डालेंगे। इसलिए देखिए यहाँ पे मैं वाइट का यूज़ कर रही हूँ और उसके साथ जो, जो हमने कलर कॉम्बिनेशन बनाया था कलर मिक्स करके, greyish blue and of course हमारा जो है क्रिम्सन रेड एंड वाइट, तो ये सारे कलर कॉम्बिनेशन को यूज़ करते हुए मैं पेंट कर रही हूँ। दो पेटल मैंने किस तरीके से पेंट किया आपने देखा, और नीचे से थोड़ा सा मैं शेड डालूँगी, क्रिम्सन रेड का ही शेड है। ब्रश को ज़्यादा वॉश नहीं करेंगे ताकि वो इफ़ेक्ट हमारा जो है कलरफुल सा आता रहे। और जब भी वाइट के बॉटल में डिप करेंगे तो बहुत ही जल्दी से क्विकली ये काम करेंगे ताकि जो आपके ब्रश में कलर है वो वाइट बॉटल में ट्रांसफ़र ना हो जाए, ठीक है। बॉटल मैं आपको जब भी दिखाती हूँ, आपने बहुत सारी वीडियो में देखा भी होगा, मेरी बॉटल बिल्कुल ही नीट एंड क्लीन हो, क्योंकि मैं क्विकली कलर लेती हूँ तो वो ट्रांसफ़र ही नहीं हो पाता बॉटल में, ठीक है। तो इसी तरीके से आपको भी अगर आप डायरेक्टली बॉटल से पेंट करनी है तो बस जल्दी से आपको कलर ले लेना है। अब देखिए इनको थोड़ा सा अच्छे से आपस में ब्लेंड कर देते हैं और ये है हमारा न्यू कलर कॉम्बिनेशन का Plumeria flower. I hope कि आपको ये बहुत पसंद आया होगा और ये वीडियो मैंने आपकी रिक्वेस्ट पे, अपने सब्सक्राइबर की रिक्वेस्ट पे डाली है, जिन्होंने कमेंट किया था Plumeria flower की जो मैंने एडवांस वीडियो शेयर की थी कि कैसे आप पेंट कर सकते हैं, और वो वीडियो भी मैंने अपने सब्सक्राइबर की ही रिक्वेस्ट पे बनाई थी, तो और ये भी मैंने सब्सक्राइबर की रिक्वेस्ट पे बनाई थी। तो I hope कि ये आपके लिए इजी हो और आप इससे बहुत कुछ आपको सीखने को मिला हो। आपको ये वीडियो कैसा लगा, वीडियो कितना आपको अच्छा लगा, क्या रिस्पॉन्स था, फीडबैक था, ये सारी चीज़ें आप कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर आपने मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो फॉलो करें, और इंस्टाग्राम पे मैंने एक सेपरेट ग्रुप भी बनाया है सब्सक्राइबर का, फॉलोअर्स का, तो आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे आप कोई भी चीज़ें ईज़िली डिस्कस कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ पे आप बहुत सारे लोग हैं और मैंने ऑन रखा है, तो आप एक दूसरे से कमेंट पढ़ के, एक दूसरे का क्वेश्चन पढ़ के भी बहुत कुछ सीख सकते हैं। तो make sure to follow me on Instagram also, और आप वहाँ पे मुझे मैसेज करेंगे तो मैं आपको अपने ग्रुप में ऐड कर लूँगी। तो आज के लिए इतना ही। चलिए मैं आपको इस फ्लावर का क्लोज लुक दिखा देती हूँ। तो ये है हमारा बहुत ही ब्यूटीफुल, क्यूट एंड प्रिटी सा चंपा फ्लावर। I hope कि आपको अच्छा लगा हो। अगर आप भी चाहते हैं कि मैं आपके रिक्वेस्ट पे कोई फ्लावर पेंट करूं या कोई भी चीज़ ऐसी fabric painting से रिलेटेड पेंट करूं तो कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा। मुझे जैसे टाइम मिलेगा मैं कोशिश करूंगी कि आप, आपकी भी रिक्वेस्ट पे मैं वीडियो बनाऊं।
आज के लिए इतना ही, मिलते हैं न्यू वीडियो में न्यू डिज़ाइन के साथ। Till then take care, bye bye.